Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. चलिए इस वीडियो में हम लोग general knowledge के क्वेश्चन देखते हैं। general knowledge का ये वीडियो नंबर शायद 40 नंबर वीडियो होगा, तो आप प्लेलिस्ट में जाएंगे सभी वीडियो मिल जाएगी। तो इस वीडियो में हम लोग general knowledge से क्वेश्चन करने वाले हैं। जो भी स्टूडेंट बीएससी नर्सिंग की तैयारी कर रहे हैं, एकदम शानदार तैयारी कराई गई है चैनल पे, इसी चैनल पे जिस चैनल पे ये आप वीडियो देख रहे हैं, तो आप प्लीज़ एक बार ज़रूर जाएं और 10 से 15 वीडियो आप ज़रूर देखें। आपका देखेंगे एक रेशियो एक मेंटेन किया जाता है, जो क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में वही उसी पैटर्न के क्वेश्चन को कराया जाता है और एकदम सिंपल वे में और सिलेक्शन के करीब आप पहुंच सकते हैं। तो आप चैनल को फॉलो करें और चैनल से तैयारी कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में तो हम फिलहाल करने वाले हैं general knowledge से क्वेश्चन। देखिए general knowledge से आपके क्वेश्चन आने वाले हैं। अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी जो उत्तर प्रदेश में आपका कंडक्ट करने अभी होने जा रहा है एंट्रेंस एग्जाम, अभी इसके एप्लीकेशन फॉर्म बस जस्ट आने ही वाले हैं। तो अभी इसमें 20 क्वेश्चन general knowledge से पूछे जाएंगे। तो आप ये 20 क्वेश्चन में ये समझिए कि आपके 15 प्लस क्वेश्चन सही होने चाहिए general knowledge में। general knowledge में अगर क्वेश्चन सही करते हैं तो प्लस पॉइंट होता है। तो general knowledge में आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सही करने की कोशिश करें। general knowledge में कोई भी क्वेश्चन बाहर से नहीं जाएगा, जितने general knowledge की वीडियो कराई गई है वहीं से सब क्वेश्चन मिल जाएंगे। तो ये देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या बोल रहा है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट ये है, अगर हम मैं पूछ लूँ कि C H I E F chief election E L E C T I O N election commission C O double E double M I double S I O N commission of India के कौन हैं, इंडिया भारत के चीफ इलेक्शन कमीशन कौन है, उनका नेम क्या है। तो उनका नेम जो है, उनका नेम आप लिख सकते हैं Rajiv, R A J I V, Rajiv Kumar. Rajiv Kumar present time में हैं। क्या है, chief election commission of India, India के चीफ, चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं, तो कमिश्नर हैं। तो ये आप देख लीजिएगा अच्छे से, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। लेकिन चीफ इलेक्शन कमिश्नर, ये देखिए कमिश्नर लिखा गया है, कमिश्नर चीफ इलेक्शन कमिश्नर की इंडिया में जो नियुक्त करता है वो चीफ जस्टिस इंडिया, इंडिया के चीफ जस्टिस या प्राइम मिनिस्टर प्रधानमंत्री के द्वारा या प्रेसिडेंट, हाँ तो राष्ट्रपति के द्वारा ही इनको अपॉइंटमेंट किया जाता है, इनकी नियुक्ति होती है। तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो राजीव गांधी, राजीव कुमार गांधी, राजीव कुमार जी हैं, तो ये आप देख लीजिएगा, राजीव कुमार भी आप याद कर लीजिएगा, ये भी क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जा सकता है, राजीव कुमार जी, तो आप इनका नाम याद रखिएगा कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो इंडिया के हैं राजीव कुमार, और राजीव कुमार का जो अपॉइंटमेंट इंडिया के द्वारा किया जाएगा, लेकिन प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया भारत के राष्ट्रपति इनके अपॉइंटमेंट करते हैं। तो ये भी क्वेश्चन आप देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ये देखिए, Where has Yoga Mahotsav been organise recently, हाल ही में कहाँ योग महोत्सव का आयोजन किया गया था? तो वो पुणे में किया गया था। तो आप ये क्वेश्चन भी अच्छा क्वेश्चन है, इसको भी आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करेंगे तो ये देखिए, who has become the player who has scored has most century in the IPL. अभी देखिए आईपीएल मैच हो रहा है, इंडियन प्रीमियर लीग मैच हो रहा है, तो इंडियन प्रीमियर लीग मैच से क्वेश्चन तो आने की संभावना रहेगी। तो आप इसमें अच्छे से खिलाड़ी का नाम हो सकता है पूछ ले या कुछ भी पूछ सकता है। तो इसमें मोस्ट सेंचुरी पूछ रहा आईपीएल में किसने लगाया था, हाल ही में आईपीएल में सबसे ज़्यादा शतक लगाने वाला खिलाड़ी कौन है। शतक मीन्स होता है हंड्रेड, सबसे ज़्यादा हंड्रेड कितनी बार कौन सबसे अधिक लगाया था, तो विराट कोहली, विराट कोहली आप देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ये देखिए, ये भी क्वेश्चन आप देखिए, who has recently lead the Indian delegation in S C O security council meeting. तो हाल ही में किसने एस सी ओ सुरक्षा परिषद की बैठक में भारतीय प्रति-, भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व किसने किया था? अजीत देवल ने। अजीत, ये देखिए डोभाल, अजीत डोभाल। अब ये भी एक बार क्वेश्चन पूछा था कि अजीत डोभाल क्या हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए कि अजीत डोभाल क्या हैं। तो बताइए अजीत डोभाल क्या हैं। ये भी का, काफ़ी हम मैं ये सब क्वेश्चन जो है ना काफ़ी बार पूछ चुका हूँ, ये नहीं कि पहली बार मैं पूछ रहा हूँ। तो Indian security advise of India, India के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं, तो ये हैं, क्या हैं, अजीत डोभाल जी हैं। ये नेशनल सिक्योरिटी जो होती नहीं, नेशनल सिक्योरिटी, तो उसके एडवाइजर हैं इंडिया के। तो ये ऑप्शन नंबर इसमें तो करेक्ट हो जाएगा। हाल ही में किसने एस सी ओ सुरक्षा परिषद की बैठक में भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व किया था? तो अजीत डोभाल ने। और अजीत डोभाल क्या हैं? नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं। कहाँ के? इंडिया के। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए, हिंदी के अलावा उत्तर प्रदेश की अन्य राज्य भाषा कौन सी है? तो अगर बात किया जाए कि हिंदी के अलावा उत्तर प्रदेश में हिंदी जो है ये क्या है, एक राज्य भाषा है। और अगर हिंदी ऐसे क्वेश्चन पूछे कि उत्तर प्रदेश की राज्य भाषा कौन सी है, तो फिर आप क्या लगाएंगे, आप हिंदी ऑप्शन में आपको मिल जाएगा हिंदी। अब ये हिंदी के अलावा हिंदी एक तो हिंदी, हिंदी तो एक है और इसके अलावा भी एक है, तो वो है उर्दू। तो यहाँ सेकंड नंबर वाला पूछ रहा है, तो बी ऑप्शन आप करेक्ट करेंगे। फर्स्ट पूछता तो हिंदी ही सही होता। कानपुर, कानपुर को, कानपुर को पूर्व के, के रूप में जाना जाता है। तो कानपुर जो शहर है, सिटी है, कानपुर देहात है, कानपुर नगर है। तो कानपुर में, कानपुर के पूर्व को क्या मान, क्या बोलते हैं? कानपुर को लंदन माना जाता है, क्या मैनचेस्टर माना जाता है, क्या कि लिवरपूल माना जाता है, या पेरिस माना जाता है? भाई लंदन वंदन नहीं मान पाओगे कानपुर में, इतने प्रदूषण भी हैं यार, वहाँ पे इन्वायरमेंट सही नहीं है। अभी देखिए पड़ताल जिसको कहते हैं ना, ये एक सर्वे होता है, तो एक सर्वे में कानपुर में अभी पिछली बार सबसे अधिक आया था। दिल्ली तो है ही, यहाँ उत्तर प्रदेश की बात हो रही है, तो कानपुर को मैनचेस्टर बोला जाता है, बस इतना ही आप जानिए, बी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का प्रसिद्ध दुधवा नेशनल पार्क किस जिले में स्थित है? अब ये देखिए क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपका शानदार क्वेश्चन आ गया और ज़बरदस्त क्वेश्चन आ गया। इस क्वेश्चन को किसने मतलब आपको तो सही करना ही है और आप सही ज़रूर करेंगे इस क्वेश्चन को। उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश का प्रसिद्ध दुधवा नेशनल पार्क किस ज़िले में है? तो वो है लखीमपुर खीरी, वाराणसी या फिर हमीरपुर या फिर बांदा में। तो ये है लखीमपुर खीरी में। अगर मैं यहीं पे एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि यूपी का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला ज़िला कौन सा है? सर्वाधिक, सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला ज़िला, सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला ज़िला अगर पूछ लेता है कि सर्वाधिक क्षेत्रफल, क्षेत्रफल वाला ज़िला कौन सा है, क्षेत्रफल वाला, क्षेत्रफल भाई ये क्षेत्रफल ऐसे नहीं लिखा जाता, ऐसे लिखा जाता है क्षेत्रफल, क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? तो भी आप लखीमपुर खीरी ही लगाएंगे। सर्वाधिक यूपी का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला लखीमपुर खीरी है, जहां पे दुधवा नेशनल पार्क है। तो फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए, क्रिकेट की शुरुआत कहाँ हुई? जो ये क्रिकेट खेला जाता है ना भाई, क्रिकेट में कितने प्लेयर होते हैं भाई? ग्यारह प्लेयर खेलते हैं मैदान पे, ग्यारह प्लेयर रहते हैं। तो ये क्वेश्चन आप देखिए, इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए, क्रिकेट की शुरुआत किस देश में हुई थी? भारत में, इंग्लैंड में, अफ्रीका में या जर्मनी में? तो जो क्रिकेट की शुरुआत हुई थी वो इंग्लैंड से हुई थी। तो ऑप्शन नंबर आप इंग्लैंड ही लगाएंगे, दूसरा नहीं तो भारत प्यारा है अपना, तो भारत मत लगाइएगा भारत, क्योंकि क्रिकेट की शुरुआत इंग्लैंड से हुई थी। तो ये देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए, सबसे अधिक आबादी वाला राज्य कौन सा है भाई? सबसे अधिक आबादी वाला राज्य कौन सा है ये बताइए। तो उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान या मध्य प्रदेश? अब ये इस क्वेश्चन का जवाब आप दीजिए और बताइए। तो सबसे अधिक आबादी वाला राज्य जो है वो उत्तर प्रदेश ही है। तो ये देखिएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही करेक्ट लगाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी काफ़ी बार क्वेश्चन ये भी पूछ लेता, सिंपल क्वेश्चन है। शून्य, ये देखिए जीरो, शून्य की खोज किसने की थी? स्वामी विवेकानंद ने, आर्यभट्ट, अर्जुन गुप्ता या विजय चौहान? तो आप लगाएंगे आर्यभट्ट। आर्यभट्ट जी ने ही शून्य की खोज की थी। तो बहुत अच्छी बात है, शून्य नहीं होता तो बहुत चीज़ें गायब हो जाती। नेक्स्ट में ये क्वेश्चन देखिए, क्रिकेट से ये क्वेश्चन लिया गया है। तो क्रिकेट का भगवान किसे कहा जाता है? गॉड ऑफ क्रिकेट्स। तो क्रिकेट का भगवान किसको कहा जाता है? जो क्रिकेट खेला जाता है, मैच जो होता है, वो उसको क्रिकेट का भगवान कहा जाता है सचिन तेंदुलकर को। डायरेक्ट क्वेश्चन सही कर सकते हैं। विराट कोहली का दूसरा नाम क्या है? दूसरा नाम भाई ऐसे बोलते हैं चीकू, चीकू, चीकू बोला जाता है। और एम एस डी ऐसे भी पूछ सकता है कि एम एस डी क्रिकेट में एम एस डी किसका नाम है? तो एम से महेंद्र, एस से सिंह और डी से Dhoni, Mahendra Singh Dhoni M S D.
तो ये सब क्वेश्चन पूछे गए हैं general knowledge में। एकदम सिंपल क्वेश्चन होते हैं, लेकिन भाई देखिए नॉलेज रहेगा तभी सही कर पाएंगे, नहीं तो फिर मुश्किल हो जाता है। तो ज़्यादा से ज़्यादा gk क्वेश्चन लगाएं, उसको रटना नहीं है। gk की हम लोग रट रहे हैं पूरी दिनों रात मिला के, रटना नहीं है। एक दो बार ऐसे पढ़ लीजिए, वहाँ पे जब एग्जाम में आएगा ना तो दिमाग पे तुरंत के न्यूरॉन सेल्स होती हैं वो तुरंत हिट करेगा कि मैंने कहीं ना कहीं ये पढ़ा है, और आप सही करेंगे। भारत और चीन के मध्य सीमा रेखा कौन सी है? वो सीमा नहीं जो आई थी पाकिस्तान से, वो सीमा नहीं भाई। भारत और चीन के मध्य सीमा रेखा कौन सी है? भारत और चीन के बीच में एक सीमा रेखा बनाई गई है, वो वो कहाँ, उस सीमा रेखा का क्या नाम है, कौन सी सीमा रेखा है? माइक मोहन, माइक मोहन रेखा है, या फिर रेड क्लिफ रेखा है, या फिर डूरंड रेखा है, या फिर ये देखिए मेनर हिम रेखा है। तो उस रेखा का नाम बताना है। तो ये बताइए आप क्वेश्चन बताइए कौन सा सही है। उसको भाई बोलते हैं मेक मोहन रेखा, जो भारत और चीन के बीच में सीमा रेखा है ना, उसको मेक मोहन रेखा बोलते हैं। तो ऑप्शन नंबर क्या लगाएंगे? फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात किया जाए तो यहाँ पे क्वेश्चन देखिए और क्वेश्चन सही करने की कोशिश करिए। सिगरेट, सिगरेट लाइटर में इनमें से कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? तो जो सिगरेट लाइटर होता है, जैसे सिगरेट जलाते हैं, उसमें एक गैस होती है, मीथेन होती है, प्रोपेन होती है, ब्यूटेन होती है, रेडान होती है। तो बताइए कौन सी गैस होती है? उसमें जो गैस होती है वो ब्यूटेन होती है। तो ऑप्शन नंबर आप सी ऑप्शन आप करेक्ट लगाएंगे। यहाँ आप देख भी सकते हैं ब्यूटेन एक ज्वलनशील हाइड्रोकार्बन है, इसका उपयोग सिगरेट लाइटर में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए, ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को आप सही करना है और सही करना ही है, इससे कोई मतलब ये नहीं, आप ये नहीं कह सकते कि मैं सही नहीं करूँगा, सही करना ही है तो करना है। अब देखिए वेदों की संख्या से ये क्वेश्चन लिया गया है, तो ये थोड़ा सा मैं छोटा करता हूँ और आप इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए। वेद की संख्या कितनी है? ये देखिए ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। क्या पूछा जा रहा है कि वेद की संख्या कितनी है? तो वेद की संख्या कितनी होती है? वेद देखिए वर्तमान काल में कितनी है, इस समय प्रेजेंट टाइम में बात किया जा रहा है कि प्रेजेंट टाइम में वेद की संख्या कितनी होती है। अरे उस वेद की बात हो रही है जिसमें कौन-कौन से वेद आते हैं, ऋग्वेद आता है, यजुर्वेद आते हैं, तो वो सब वेद की बात हो रही है। तो इस समय प्रेजेंट टाइम में अगर वेदों की बात करें तो पहले तो एक वेद था, एक वेद, लेकिन इस समय प्रेजेंट टाइम में चार वेद है। तो आपको चार याद कर लेने हैं। अब चारों में से कौन कौन सा फर्स्ट है, आप फर्स्ट लिख सकते हैं ऋग्वेद। ऋग कौन सा ऋग्वेद है, ये है कौन सा वेद है भाई, ऋग्वेद है। ऐसे ही इसको लिख सकते हैं, ऋग्वेद लिख सकते हैं फर्स्ट पे। सेकंड पे आप लिख सकते हैं यजुर्वेद लिख सकते हैं, यजुर्वेद लिख सकते हैं। थर्ड पे आप लिख सकते हैं सामवेद लिख सकते हैं, सामवेद, सामवेद हो गया। और फोर्थ नंबर पे है जो यह अथर्ववेद है, अथर्ववेद लिख लीजिए, अथर्ववेद। तो ये चार वेद इस समय चल रहे हैं भाई, चार वेद हैं। और ये पहले तो एक ही थे ना, परंतु चारों को मिला के, लेकिन अब ये थोड़ा सा चार कर दिया गया है, चार भागों में बांट दिया गया है। ये भी क्वेश्चन देखिए, ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है इसमें से? देखिए ये क्वेश्चन आता है, अगर इस क्वेश्चन का आपको कन्फ्यूजन है तो ये क्वेश्चन गलत करने का हंड्रेड परसेंट चांस होता है, क्योंकि काफ़ी कन्फ्यूजन होता है इस क्वेश्चन में, क्योंकि बाघ क्या होता है, शेर क्या होता है, चीता क्या होता है, तो इन सभी में काफ़ी कन्फ्यूजन हो जाते हैं। तो इसीलिए आप इसको अच्छे से देख लीजिएगा और अच्छे से इसमें बताइएगा कि कौन सा क्या है। तो जैसे बात किया जाए कि अगर इसमें भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है तो बाघ ही है, ये अच्छे से देख लीजिएगा। ये हो जाता है लायन हो जाता है, शेर, चीता, और ये चीता है ही, ये हिरन है। तो इसमें ऑप्शन नंबर बाघ आप करेक्ट करेंगे। क्यों बाघ कैसे आप पहचानेंगे कि भाई बाघ ये है, इसका अगर फिगर दे दिया जाए तो, तो ये फिर आसानी से पहचान लेंगे। बाघ क्या होता है, ये देखिए इस पे इसके एक ऐसे जो होती है स्किन होती है, तो उसमें क्या होती है, धारीदार होता है, धारीदार होता है और ये बहुत फुर्तीला होता है, बहुत एक्टिव होता है, ज़्यादातर एक्टिव होता है। और ये जानवर जो है, तभी तो कहते नहीं है कि भारत को राष्ट्रीय जानवर के रूप में ऐसे ही नहीं जाना जाता, ये भारत का राष्ट्रीय पशु है तो भारत को गौरवान्वित करता है भाई। तो फुर्तीला है, एकदम ताकतवर है, तो ऑप्शन नंबर बाघ ही लगाएंगे आप। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात किया जाए, भारत का, भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति, भारत की प्रथम महिला, महिला राष्ट्रपति ये बताइए। तो ये भी क्वेश्चन सेलेक्ट किया गया है क्योंकि ये भी क्वेश्चन खूब पूछा जाता है, तो इसको बताइए आप। देखिए भारत के, भारत का प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन है? सानिया मिर्जा कभी नहीं हुई। प्रतिभा पाटिल, ये देखिए ऑप्शन तो लगाया गया है, इंदिरा गांधी या फिर रीता फारिया। अब इसमें से चारों ऑप्शन में बताइए भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन है, तो ये ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट हो जाएगा। भारत की पहली, पहली जो फर्स्ट टाइम फर्स्ट महिला राष्ट्रपति, तो प्राइम मिनिस्टर फर्स्ट प्रेसिडेंट, तो वो हैं प्रतिभा सिंह पाटिल, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट लगाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए, ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, तो इसको भी जान लीजिए। स्पर्श रेखा किस खेल से संबंधित है? देखिए एक रेखा बना जा-, दी जाती है और इस रेखा को बोला जा रहा है स्पर्श रेखा किस खेल से? तैराकी, जो पानी में तैरते हैं, कबड्डी, फुटबॉल। फुटबॉल में तो एक लाइनिंग बनी होती है चारों तरफ, वो तो अलग हो गया। मुक्केबाजी तो वो कबड्डी होती है भाई, एक तरफ इधर खेलते हैं, एक तरफ इधर रहती है गोल, दोनों तरफ से अपना कबड्डी खेला जाता है। इसको ये छूने से आदमी मर भी जाता है, आदमी जिंदा भी हो जाता है। ये कबड्डी का खेल है, जो कबड्डी खेले होंगे उनको पता है। स्पर्श रेखा किस खेल से संबंधित है, वो है कबड्डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात किया जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग करेंगे ये क्वेश्चन, संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल क्या है? अब ये भी क्वेश्चन देखिए, संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल क्या है? इसमें बताइए, बेसबॉल है या आइस हॉकी है या फिर फुटबॉल है या फिर हैंडबॉल है? अब इस क्वेश्चन का देखिए और बताइए कौन सा ऑप्शन इसमें लगाने वाले हैं। तो इसमें ऑप्शन नंबर आपका बेसबॉल हो गया। एक बॉल एक कोई फेंकता है, एक बॉल कोई मारता है, उसी टाइम में खेलते हैं, हॉकी टाइप स्टिक होती है। तो इसमें संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल जो है वो बेसबॉल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला विदेश मंत्री, भारत के पहले विदेश मंत्री कौन थे? फर्स्ट टाइम जो फॉरेन मिनिस्टर बनाए गए थे, तो फर्स्ट टाइम भारत के पहले विदेश मंत्री कौन है? लाल बहादुर शास्त्री, अटल बिहारी या फिर गुलजारी लाल नंदा या फिर जवाहरलाल नेहरू जी। तो बताइए, चारों ऑप्शन में आप लगाइए, कमेंट किया करिए। सभी ऑप्शन ऐसे नहीं चलेगा कि आप सुन रहे हैं और सो रहे हैं, तो ऐसे कुछ नहीं होता है। कमेंट बॉक्स में कमेंट किया करिए, भले आपको ऑप्शन में बता रहा हूँ लेकिन आप पहले कमेंट तो किया करिए। तो उसमें आप लगाएंगे लाल बहादुर शास्त्री, अटल बिहारी और गुलजारी जवाहरलाल नेहरू। इसका हाँ, इस, इस क्वेश्चन का जवाब आप खुद बताएंगे कमेंट बॉक्स में, बताएंगे तो आगे बढ़ेंगे, नहीं बताएंगे तो फिर अपने हिसाब से देखिएगा। विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? अब ये भी देखिए, विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है, ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, तो इसको बताइएगा कमेंट बॉक्स में। तो इस क्वेश्चन को नहीं, इस क्वेश्चन का आप खुद, खुद नहीं, मैं बता दूंगा, लेकिन आप पहले कोशिश करिए कि आपका इसको ये क्वेश्चन आपका सही हो। तो बताइए, कमेंट करिए, सभी स्टूडेंट कमेंट करेंगे, ऐसे नहीं चलेगा भाई। विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? थर्टीन मार्च, तेईस मार्च, इकतीस मार्च या फिर तीन मार्च। सब मार्च मार्च दिए गए हैं। एग्जैक्ट, एग्जैक्ट अगर आपको पता होगा तब ये क्वेश्चन सॉल्व होगा। तो विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया जाता है, जो मौसम की जानकारी दी जाती है, एक दिवस उस दिन मनाया जाता है, तो वो होता है ट्वेंटी थर्ड मार्च। कौन सा मार्च? तेईस मार्च होता है, गड़बड़ वाला दिन होता है, तेईस, तेईस मार्च। तेईस मार्च इधर भी टेढ़ा है, इधर तो टेढ़ा टेढ़ा है, तो ऐसे याद कर लीजिएगा, तेईस मार्च। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कृष्ण जन्मभूमि कहाँ पे है? कृष्ण जन्मभूमि वृंदावन। ये देखिए कृष्ण जन्मभूमि कहाँ है? मथुरा, गोकुल, वृंदावन या फिर नंदगांव। तो कृष्ण जन्मभूमि है मथुरा में है, मथुरा में। तो अच्छा सा, अगर आप अगर तैयारी कर रहे हैं अपनी कोर्स कंप्लीट करिए, कभी ना कभी तो मथुरा टहलने चलेंगे ही। आप भी चलिए, हम भी चलें, हम तो एक बार जा चुके हैं, आप भी जाइए ज़रूर। सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? ये देखिए, ये क्वेश्चन बताइए, सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? बृहस्पति है, पृथ्वी है या फिर यूरेनस है या फिर शुक्र है? बताइए कौन सी सबसे बड़ा ग्रह है? तो वो है बृहस्पति। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, थोड़ा सा समय लीजिए, इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करिए सभी लोग, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट इस क्वेश्चन का कमेंट करें। किस में कमेंट करना है?
आपको कमेंट करना है कमेंट बॉक्स में। ये देखिए, राष्ट्रीय एकता दिवस किस दिन मनाया जाता है? राष्ट्रीय एकता दिवस, वो वाली एकता नहीं, ये जो राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है, भाईचारे वाले, एक भाईचारा बना के साथ में रहिए। राष्ट्रीय एकता दिवस किस दिन मनाया जाता है? 2 जून, 14 जुलाई या 2 अक्टूबर या 19 नवंबर को? तो बताइए। तो राष्ट्रीय एकता दिवस जो मनाया जाता है वो 19 नवंबर को मनाया जाता है, अक्टूबर में नहीं। तो आप नवंबर में मनाइए, 19 नवंबर राष्ट्रीय एकता दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करिए, ये भी एक क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन को क्वेश्चन अच्छा ही है, इसीलिए सेलेक्ट किया गया है क्वेश्चन। ये देखिए, Sariska wildlife sanctuary located in the state, किस शहर में, किस राज्य में? ये देखिए सरिका, हाँ यहाँ पे देखिए सरिस्का वन्यजीव अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? तो वाइल्ड लाइफ बताना है आपको, सरिस्का वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे है? तो सरिस्का जो है वो राजस्थान में है, उत्तर प्रदेश में है, गुजरात में है, वेस्ट बंगाल में है। तो वो राजस्थान में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करिए, ये क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन और एकदम शोर जोरदार क्वेश्चन ये भी है। इस क्वेश्चन को आप देखिए और बताइए, Gateway of India was made to welcome, जो Gateway of India, Gateway of India किसके स्वागत के लिए बनाया गया था? तो पहले तो फर्स्ट पे तो यही पता होना चाहिए ना भाई कि गेटवे ऑफ इंडिया है कहाँ पे। ये क्वेश्चन तो यही बन जाता है, क्वेश्चन पूछा भी गया है, भर भर के क्वेश्चन पूछा गया है, हर एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ पे है। तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं, या फिर मैं ही बता दूं कहिए तो मुंबई में है। वाज मेड टू वेलकम, अब ये जब गेटवे ऑफ इंडिया बनाया गया था ना, तो ये किसके, कोई बाहर से विदेश से आया होगा तो उसी के स्वागत के लिए बनाया गया था। स्वागत के लिए ये गेटवे ऑफ इंडिया सोचा गया था कि उनकी एंट्री, जैसे एंट्री गेट नहीं होता, एंट्री गेट एक बना दिया जाए और उसका नाम गेटवे ऑफ इंडिया रख दिया गया। तो गेटवे ऑफ इंडिया किसके स्वागत के लिए बनाया गया था? तो यूनाइटेड किंगडम से आए थे। कौन आए थे? जमशेद जी टाटा आए थे, Lord Canning and his wife, उनकी वाइफ आई थी, या फिर George B and his wife, हाँ तो जॉर्ज जी आए थे और उनकी पत्नी आई थी, तो उन्हीं के स्वागत में ये गेटवे ऑफ इंडिया बनाया गया था। अब गेटवे ऑफ इंडिया किसके द्वारा बनाया गया था, ये भी इम्पोर्टेंट हो जाता है, तो ये थोड़ा सा आप इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ सकते हैं। इट वाज कंस्ट्रक्टेड इन 1924 में ये बनाया गया था, वैसे तो 1911 से ही शुरुआत हो गई थी, ये देखिए, लेकिन कंप्लीट किया गया। ये देखिए, it was constructed in 1924। The main objective behind the construction, इसका मेन ऑब्जेक्टिव इसलिए बनाया गया था, कंस्ट्रक्ट किया गया था of the Gateway of India was to, ये देखिए, Commemorate the visit of King George, ये देखिए King George B and Queen Mary to Mumbai, Bombay आए थे। कौन आया था? ये देखिए King George B and Queen Mary, तो क्वीन मैरी इनकी वाइफ ही रही थी, टू मुंबई आए थे, तो उन्हीं के स्वागत में मनाया गया था। ये देखिए इन मार्च 1911 में, मार्च में सर जॉर्ज, ये देखिए Sydenham Clarke who was then governor of Mumbai, और उस समय देखिए मुंबई के गवर्नर कौन थे भाई? जॉर्ज ही थे, जॉर्ज विटेट। डाउन द, ये देखिए स्मारक मॉन्यूमेंट्स फाउंडेशन, स्मारक की नींव रखी थी। The architectural design of the Gateway of India was done by the architect George Wittet. Question पूछा जाता है कि ये जो बनाया गया था किसने ये बनवाया था, तो ये गवर्नर, गवर्नर का आर्डर था मुंबई के। अब किसने बनाया था, तो जॉर्ज विटेट, ये भी आप देख लीजिएगा, जॉर्ज विटेट ने बनाया था Gateway of India. Next question यहाँ पे देखिए, ये क्वेश्चन को सेलेक्ट भी किया गया है इसीलिए कि आपको ये क्वेश्चन याद रहे हमेशा, life time. Gateway of India was built by, Gateway of India किसके द्वारा बनाया गया, बिल्ट किया गया, फ्रैंक लॉयड राइट या जॉर्ज विटेट या फ्रैंक गेरी या फिर जाहा हैडेल। तो जॉर्ज विटेट ऑप्शन नंबर है ही, तो सेकेंड ऑप्शन लगाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडी, ये देखिए indices and concept question 5, हाँ तो वही क्वेश्चन 5 से ये लिया गया था क्वेश्चन। ये क्वेश्चन पूछ रहा who develop the human develop index, human develop एक इंडेक्स है, तो ये क्वेश्चन एक बार पूछा गया था, इसलिए इस क्वेश्चन को मैं सेलेक्ट कर लिया हूँ। H D I, H D I का मीन्स है human development index. Human development index कौन डेवलप किया था, who developed, किसके द्वारा ये बनाया गया था, क्या बनाया गया था, एच डी आई। तो ये यू एन डी पी के द्वारा या फिर यूनिसेफ के द्वारा, ये सब एजेंसी हैं अलग-अलग एजेंसी, इंटरनेशनल या फिर मॉनिटरी फंड के द्वारा या फिर ऑल ऑफ the above. तो आप लगाएंगे यू एन डी पी, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही करेक्ट लगाएंगे। यहाँ यू एन डी के बारे में दिया गया है United National Development Programme U N D P. It was form 22 November, 22 नवंबर 1965 में। हेडक्वार्टर कहाँ है, न्यूयॉर्क में है, सिटी न्यूयॉर्क सिटी में। ये देख सकते हैं आप। यूनाइटेड नेशनल कॉन्फ्रेंस के बारे में कुछ यहाँ देख लीजिए। History H D I, H D I क्या होता है, it was first develop by the Pakistani economist Mahbub ul Haq 1990 में। It was, ये सब चीज़ें दिए गए हैं नेशनल यूनाइटेड डेवलपमेंट, तो आप उतना जानिए। Calculation of the index combined for four major indicators, ये यहाँ पे दिया गया है, इसको भी आप देख लीजिए, इसको थोड़ा सा आप देख लीजिए। Which one of the various indicators use to calculate human development index. Human development index जो बनाया गया था, इसके जो यूज़ किया गया था, कैलकुलेट इंडिकेटर्स जो यूज़ किए गए थे कि लाइफ एक्सपेक्टेंसी ऑफ बर्थ, जो बर्थ की लाइफ एक्सपेक्टेंसी है उसको इंक्रीज करना, नॉलेज करना, नॉलेज कराना, या डिसेंट स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को करना, तो ये सभी इसमें ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। एच डी आई के अंदर ये सभी चीज़ें आती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये आप देख सकते हैं, इसमें एक क्वेश्चन ये सेलेक्ट किया गया है। रिसेंटली इंडिया में has exported product worth more than how many lakh crore in the financial year 2022 से 2023। ये देखिए, हाल ही में भारत ने वित्त वर्ष 2022-2023 में कितने लाख करोड़ से अधिक के उत्पादों का निर्यात किया? तो 60 लाख करोड़, तो ये आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए, रिसेंटली अभी हाल फिलहाल में, हाल ही में, जल्दी हाल ही में किस राज्य में 2026-2027 तक 500 अरब डॉलर की अर्थव्यवस्था बनने का लक्ष्य रखा गया है? तो वो गुजरात की है भाई। 2026-27 तक 500 अरब डॉलर की अर्थव्यवस्था मेंटेन करेंगे ये लोग, तो गुजरात आप ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए, recently state transport corporation of which state has launch India first 100% electric bike taxi. ये देखिए, हाल में किस राज्य के राज्य परिवहन निगम ने भारत की पहली 100% इलेक्ट्रिक बाइक टैक्सी शुरू की? तो ये असम है भाई, असम, अच्छे से देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ये देख सकते हैं आप, ये भी क्वेश्चन काफ़ी अच्छा ही है जो कि आपको सिलेक्ट करना है। आप यहाँ पे दिया गया है, आप इसको थोड़ा सा सेलेक्ट कर सकते हैं, कौन सा किससे आप मैच कराएंगे वो आपको मैच कराना है। तो मैच कराने के लिए पूरा पता रहेगा तभी आप मैच करा पाएंगे, नहीं तो फिर फ़िलहाल में मैच करने के लिए थोड़ा मैच करना सिंपल होता है, लेकिन मैच करने के लिए चीज़ें आपकी कंफर्म रहेंगी तो फिर आप मैच करा पाएंगे। जैसे देखिए मैच कराना है तो कैसे मैच कराएंगे। अब इसमें देखिए first option royal botanical garden कहाँ पे है, लखनऊ, इंग्लैंड, हावड़ा, दार्जिलिंग, ऐसे दिया गया है ना, ऐसे ही मैच कराना है। तो इसमें चीज़ें अगर आप मैच करा पा रहे हैं तो अच्छी बात है, नहीं मैच करा पा रहे हैं तो मैं तो मैच करा के आपको चीज़ें एकदम बता ही दूंगा। तो बताइए कौन सा ऑप्शन आप करेक्ट करेंगे इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का ऑप्शन आप करेक्ट क्या करेंगे। आप देखिए रॉयल बॉटनिकल गार्डन, जो आपका रॉयल बॉटनिकल गार्डन क्यों है ना, ये है इंग्लैंड में, तो आपको दूसरे से मैच करा देना है। इंडियन बॉटनिकल गार्डन, ये देखिए इंडियन बॉटनिकल गार्डन कहाँ पे है, तो इंडियन बॉटनिकल गार्डन आपका है कोलकाता में है। जो इंडियन बॉटनिकल गार्डन जो है कोलकाता, बनियान ट्री जो है बरगद का पेड़, तो इंडियन बॉटनिकल गार्डन कहाँ पे है, आप लगाएंगे क्या लगाएंगे बताइए, क्या लगाएंगे, लखनऊ है, इंग्लैंड है, हावड़ा है या फिर दार्जिलिंग है? तो आप क्या लगाएंगे? इंडियन बॉटनिकल गार्डन कहाँ पे है? अच्छा, सी ऑप्शन देख लीजिए, नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ लगा देंगे? ये तो आप लखनऊ में ही लगा देंगे ना, तो ये लखनऊ में लगा दीजिए। और ये देखिए लॉयल लॉयड बॉटनिकल गार्डन कहाँ पे है? ये है दार्जिलिंग में है। अब आपका एक तो बचता है इंडियन बॉटनिकल गार्डन, ये आप हावड़ा में लगा दीजिए। तो इसमें ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट करेंगे ये भी इम्पॉर्टेंट हो जाता है। तो इसमें फर्स्ट का सेकंड हो जाएगा, फर्स्ट का सेकंड हो गया, अच्छी बात है। बी का थर्ड हो गया, ये भी सही है। सी का आपका फर्स्ट हो गया, ये भी सही है। डी का आपका फोर्थ हो गया, ये भी सही है। तो इसमें तो फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट लग रहा है भाई, एक का सेकंड हो गया ना इंग्लैंड, तो इसमें फर्स्ट ऑप्शन ही लगाएंगे। आप देख लीजिएगा, कोई भी गलती होगी तो गलती मत करना। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देख लेंगे, यहाँ चीज़ें कुछ दी गई हैं तो फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट है इस क्वेश्चन का। अगर क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, national botanical research institute consist of, तो नेशनल बॉटनिकल जो रिसर्च इंस्टीट्यूट है ये किस लिए है? तो इसलिए है कि यहाँ पे क्या होता है, collection of preserve plant and animal. तो बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट ये है collection of living plant for reference. हाँ, तो ये करेक्ट हो जाएगा। जो बॉटनिकल गार्डन होता है उसमें कलेक्शन किया जाता है लिविंग प्लांट्स का, रेफरेंस के लिए, पढ़ने लिखने के लिए। तो ये सब चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं। थोड़ा ये भी आप इसका सॉल्यूशन जो है ये भी देख सकते हैं। The correct option D is Lucknow, तो वो तो डी तो आप देख सकते हैं। National botanical research institute is situated in Lucknow, Lucknow में है उत्तर, और लखनऊ कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश में है, नवाबों का शहर लखनऊ। तो ये सब क्वेश्चन हम लोग, इतने क्वेश्चन हम लोग कवर किए। वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक करके तभी जाइएगा सोने जागने। तो चलिए आप लोग अच्छे से पढ़ते रहें। 2024 में आप फतेह करेंगे, बीएससी नर्सिंग कोर्स करेंगे, वो भी अच्छे गवर्नमेंट कॉलेज से। टारगेट 135 प्लस होना चाहिए सभी स्टूडेंट का, इससे नीचे किसी का नहीं चलेगा। तो टारगेट बना के चलिए, ज़बरदस्त चलिए। चलिए नेक्स्ट वीडियो में करेंगे और बेस्ट वीडियो आपको प्रोवाइड करेंगे। Thank you.